इतिहास से लेकर विक्यान तक हर छेतर में कोई न कोई रोचक तथ्य जुरे हुए है रोचक तथ्य को जानने की अनकी जिग्यासा होती है हम जिस भारत देश में रहते हैं इसमें भी अनेकों रोचक तथ्य है क्योंकि हम भारत में रहते हैं इसलिए इसके बाड़े में जानना हमारे लिए काफी जरूरी है और हमारे सरीर के धाचे से जुरे भी कई ऐसे रोजगतत्य हैं जिनके बाड़े में हम नहीं जानते इसी तरह पूरे बर्मांड में भी ऐसे कई घटनाई होती रहती है जिसके पीछे कई रोजगतत्य जुरे ह होते हैं सो आग के वीडियो में हम ऐसे टॉप 10 फैट आपके नहीं लेकर आई हैं जो आप पेने से नहीं जानते होंगे तो वीडियो को एंट तक जरूर देखे और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब कर देना अकसर लोग हवाई जहाज में मिलने वाले खाने के बुड़ाई करते हैं लेकिन एक जर्मन स्टडी के मताबिक दोस्ट खाने का नहीं बलके हमारे टैक्स बर्ट का है जब हम 35,000 फीट के उचाये पर ट्रैवल कर रहे होते हैं तब ड्राइनेस और लो प्रेसर के वज़ा से हम हमारे टैस्ट बर्ट की सेंसिटिविटी 30 परसेंट तक घर जाती है साथ हमारे स्मेल करने की समतावी घर जाती है और हमें खाना बेस्वात लगने लगता है नंबर टो अगर मैं आपसे पूछू कि दुनिया का सबसे पुराना होटेल कितना पुराना है तो साइज आप कहे पुराना लेकिन आपको आचड़ी होगा कि जापान के अगैस की मांटेंज की पास इस्तिद निसायामा ओंसिथ होटेल डुनिया का सबसे पुराना होटेल होने का वर्ल रिकॉर्ड रतता है और यह होटेल 100 या 200 सापुराना नहीं बलकि 300 सापुराना है और यह अब तक 52 प जोइन्ट, गूगल, ट्विटर और विकिपीडिया एक ही दिन में क्रैस हो गए थे वो दिन था जून 25 टूथाउजन नाइन उस दिन पॉप किंग माइकल जेक्शन की डेथ हो गई थी और पोड़े दुनिया उनके बारे में जानने के लिए बेताब थी जिस कारण से ऐसा 4. ओलम्पिक गेम्स आते ही सभी की दिन चस्पी खेलों में बढ़ जाती है लेकिन साइद आपको जानकर आ चरिये हूँ कि बहुत पेले ओलम्पिक में ऐसे गेम्स होते थे जिन पर यकिन करना बहुत मुस्किल है जी हाँ पेले इन खेलों में जिन्दा कोगोतरों पर लेकिन साल 2001 में हुई एक पीजा डिलिवरी के लिए कुछ 100,000 या लाग नहीं बलकि पूरे 7 क्रोर रुपे खर्च करने पड़े थे दरसल ये स्पेसल फैन पीजा एंस्टरोन और यूवे उस आचेव की डिमांड पर एक दी सब्लाई रोकीट दोरे इंटरनेसल स्पेस टे के बारे में आप जरूर जानते होंगे लेकिन आपको जानकर आचे रहे होगा कि 1974 में के एपसी दोरा जापान में चलाया गया एक मार्केटिंग केमपेंग इतना कामियाब रहा कि आज तक इसकी वज़ा से क्रिस्मस के दोरान के एपसी के सेल बढ़ जाती है दरसल उस समय क एपसी ने कैंटि की फौर करिस्मस कैमपेंग चलाया था जिसमें लोगों को डिनर में क्रिस्मस चिकन खाने के लिए मोटिवेट किया गया था और आज भी बहुत से जापानी गरू में क्रिस्मस के दिन कि एपसी से चिकन मगा कर डिनर किया जाता है नमबर 7 आपको ये तो जरूर पता होगा कि जुपीटर सोलर सिस्टम का सबसे बना ग्रे है लेकिन क्या आपको अंदाजा है कि ये कितना बड़ा है यदि आप बाकि सबी प्लैनेर्स को मिला दे तो भी जुपीटर अकेले उसका दुबना दिखेगा और अगर सिर्फ लेकिन आपको जानकर आचेरे होगा कि कुछ सौ साल पेहले विक्टोरियन एरा में लोग फोटो खीते समय से प्रेनेस कहते थे ताकि फोटो में उनके चेरे पर गंभीता दिखे दरसल उस समय अधिखसना गरीबों और सरा पीनेवालों से जोड़कर देखा जाता था देही कारण है कि जब भी हम पुराने समय के राजा महराजाओं के पोट्रियर देखते हैं तो हमें कहीं भी स्माइलिंग फेस देखने को नहीं मिलता है नमबर नाइन अगर आप हर समय ब्यायम करने की सौकिन है तो आपको ब्यायम करने से पहले दो केले अऊस्ते खा लेना चाहिए क्योंकि केले खाने के बाद आप में इतने एनरजी आ जाती है कि आप 90 मिना तक बिना थके ब्यायम कर सकते है नमबर 10 चंगेश खान एक बहुत कुरोड और कुसल मंगोरियाई समडार था जिसने अपने युद्ध कुसलता से सन 1206 से लेकर 1227 के बीच एसिया और यूरोप की एक बड़े हिस्से को जीत लिया था चंगेश खान का नाम सुनकर अच्छे अच्छे सुल्माओं के पसीने छोड़ जाते थे चंगेश खान और उसकी सेना जिस भी छेतर से गुजरती थी अपने पीछे बरबादी की कई कहानिया छोड़ कर चली जाती थी चंगेश खान का जन्म सन 1962 के आसपास मंगोल्या के एक खाना बदोस कबीले में हुआ था चंगेश खान को उसकी कुरूरता के लिए जाना जाता है वह जिस भी छेतर में जाता था सहर के सहर तबाग कर देता था और खूब मार काट करता था चंगेश खान की मिर्ट्यू घोरे से गिरने की वज़ासे हुए थी चंगेश खान 1227 में पेसर साय के उम्र में एक बड़ा और कुरूर इतिहास अपने पीछे छोड़ कर इस दुनिया से नरग लोग में चला गया तो दोस्तों उम्मिद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब कर दे और रोज ऐसे वीडियो को देखने के लिए बैल नोटिफिकेशन दबाना मत भूलेगा क्योंकि हमारे चैनल पर जब भी ऐसे वीडियो अप्लोड हो तो इसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके थैंक्स फर वाचिंग